विवेक मापतौल विवेक मापतौल विभाग ने टोल प्लाजा पर कार्रवाई करना शुरू कर दिया है। टोल प्लाजा पर लगे धर्म कांटों पर मानक सही न पाए जाने पर हजारों का चालान किया गया है। इसमें तीन टोल प्लाजा में जुर्माना अदा कर दिया है।
विधिक मापतौल विभाग का डंडा टोल प्लाजा पर चलना शुरू हो गया है। टोल प्लाजा पर लगे धर्मकांटों पर अनियमितता की शिकायत पर अधिकारियों ने जांच पड़ताल कर कार्रवाई शुरू कर दी है। सहायक नियंत्रक सौरभ श्रीवास्तव ने बताया कि टोल प्लाजा पर लगे धर्मकांटा से ओवरलोड वाहनों को पैसे लेकर गुजारा जा रहा था, जिसकी शिकायत मिलने पर फरह, कोरई, फतेहाबाद रोड, टूंडला, शिकोहाबाद, सैया टोल प्लाजा पर जाँच की गई। धर्मकांटों पर अनियमितता मिलने पर नोटिस दिया गया है।
एक माह में शासन के निर्देशों पे मंडल में स्थापित सभी टोल प्लाजाओं पे हमारे विभाग द्वारा आकस्मिक जांच की गई और लगभग सभी टोल प्लाजाओं पे कुछ न कुछ अनियमितता पाई गई। बांट तो ज़्यादातर टोल प्लाजा पे मिला ही नहीं और सबका नियमानुसार चालान किया गया है।
विधिक मापतौल विभाग के सहायक नियंत्रक सौरभ श्रीवास्तव का कहना है कि शिकायत पर प्रदेश भर में चेकिंग अभियान चलाया गया। एनएचएआई ने कहा था कि ओवरलोड वाहन किसी भी सूरत में पास नहीं होंगे, फिर भी टोल प्लाजा पर ओवरलोड वाहन धड़ल्ले से पास किए जा रहे थे। ये सिलसिला कर्मचारी और वाहन चालकों की मिलीभगत से काफी अरसे से चला आ रहा था।
टोल सीकरी पे नब्बे हज़ार रुपये शमन शुल्क और फिरोजाबाद में साठ हज़ार रुपये शमन शुल्क जमा कराए गए हैं। शेष को नोटिस जारी की गई है और जल्द ही समाधान हो जाएगा। उनके धर्म कांटे मानक के अनुसार नहीं थे और निर्धारित मात्रा के बांट भी नहीं पाए गए थे।
सहायक नियंत्रक सौरभ श्रीवास्तव ने बताया कि शिकोहाबाद टोल प्लाजा का साठ हजार, कोरई टोल प्लाजा का नब्बे हजार का जुर्माना अदा कर दिया गया है। धीरे धीरे सभी टोल प्लाजा जुर्माना अदा करेंगे। अगर जुर्माना अदा नहीं किया गया तो तीन महीने बाद मामला कोर्ट में भेज दिया जाएगा। टोल प्लाजा पर इस तरह की कार्रवाई बदस्तूर जारी रहेगी।